आप देख रहे हैं Global India TV. कालाकुंड में कांग्रेस के वरिष्ठ नेता पहुंचे और ग्रामीणों की समस्याओं से अवगत हुए। निराकरण नहीं होने पर बड़ा आंदोलन किया जाएगा। महू तहसील के अंतर्गत आने वाले कालाकुंड में ग्रामीणों ने पूर्व पार्षद कैलाश दत्त पांडे का सम्मान समारोह आयोजित किया। उनके साथ में विजय नौलखा, विष्णु मालवीय, सुंदरलाल पटेल और विकास गोडाले सहित अन्य लोग मौजूद थे। सम्मान समारोह के दौरान सात पंचायत क्षेत्र के लोग यहां पर मौजूद थे, जहां पर ग्रामीणों ने कहा कि पिछले कई सालों से नारकीय जीवन जीने को मजबूर है और यहां पर मूलभूत सुविधाएं शासन प्रशासन द्वारा नहीं मिल रही। जबकि ग्रामीणों ने कहा कि सबसे अहम बात तो यह कि स्थानीय विधायक उषा ठाकुर शहर में सबको बताती हैं कि महू तहसील के सभी ग्रामीण इलाकों को निर्मल गांव बना दिया, लेकिन इसकी वास्तविकता तो तब सामने आई जब महू के वरिष्ठ कांग्रेस नेता कैलाश दत्त पांडे सम्मान समारोह में शामिल होने पहुंचे और ग्रामीणों से रूबरू हुए तो विधायक का झूठे दावे की पोल खुल गई। ये बात हम नहीं कह रहे, यहां के ग्रामीणों ने श्री पांडे को बताई। इस मौके पर शिव नारायण पाटीदार, धर्मेंद्र सिंह, विकास गोडाले, राहुल शर्मा, संजय जैन, मनीष डाबर, शिवम जाट, वन ग्राम समिति के अध्यक्ष रमेश गोर, सदाशिव पटेल, पूर्व सचिव शिव दुबे, शोभाराम मावी सहित सात पंचायत क्षेत्र गुंजारा, बरखेड़ा, लोधिया, चिखली, धावड़िया के जिम्मेदार ग्रामीण भी मौजूद थे। Global India TV के लिए महू से विशेष संवाददाता जीवन ठाकुर की रिपोर्ट।
ये कालाकुंड जो महू का एक बहुत ही पिछड़ा हुआ ग्राम है, यहाँ पर श्री शिव दुबे जी जो यहाँ के पूर्व सरपंच हैं, भाई शोभाराम मावी जी ये भी यहाँ के पूर्व सरपंच हैं, आदरणीय राकेश दुबे जी और यहाँ के तमाम लोगों ने मिलकर के एक मिलन समारोह कार्यकर्ताओं से और साथ में यहाँ के बुजुर्गों का सम्मान समारोह भी रखा था, जिसमें आसपास के करीब 10-12 गांव के लोग यहाँ पर बरखेड़ा से लेकर के लोधिया और सभी दूर के तेड़िया, बरखेड़ा, पातलपानी वहाँ तक के लोग यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं और सभी दूर के बुजुर्गों का और जो वरिष्ठ लोग थे हमारे, उनका सबका हमने आज यहाँ सम्मान किया है। आज हमारे बीच में ब्लॉक कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष ग्रामीण के भाई विष्णु मालवी जी, शहर कांग्रेस के अध्यक्ष आदरणीय विजय नौलखा जी, आदरणीय धर्मेंद्र सिंह ठाकुर साहब, हमारे पूर्व विधायक आदरणीय घनश्याम सेठ पाटीदार जी के सुपुत्र भाई शिव नारायण पाटीदार जी, रमेश गोरा जी, हम सब के नेता और हर बड़गोंदा के किसान नेता पूर्व सरपंच आदरणीय सुंदर पटेल साहब, सभी लोग यहाँ आज उपस्थित हुए हैं। भाई विकास गोडाले जी हमारे मऊ के बहुत ही अच्छे जाबाज युवा नेता हैं। सभी लोग आज हम यहाँ उपस्थित हुए हैं और इस मिलन समारोह के अंदर हम लोग उपस्थित हुए और यहाँ क्योंकि एक नई चेतना हम लोग लाना चाहते हैं, बहुत ही समस्याओं से ग्रसित है महू से इन लोगों का संपर्क करीब करीब नी के बरोबर होता है बारिश के समय में। हम लोग चाहते हैं, आज हमने इनकी समस्याएं भी देखी हैं और इस समस्याओं को लेकर के हम लोग निश्चित रूप से एक सार्थक पहल करेंगे। शासन प्रशासन यदि उसकी सुनवाई फिर भी नहीं करेगा तो हम एक बहुत बड़ा आंदोलन भी इन लोगों के साथ में लेकर के हम लोग महू में करेंगे। एसडीएम को भी हम लोग बहुत जल्दी इस मामले में एक ज्ञापन देने वाले हैं कि यहाँ की समस्याएं सुने और यहाँ के जो नेता हैं शिव दुबे जी, इन लोगों को लेकर के हम लोग एक इनके नेतृत्व में यहाँ की समस्याओं को लेकर के बहुत जल्दी हम लोग एक बड़ा आंदोलन भी यहाँ पे यदि ज़रूरत हुई तो हम लोग करेंगे।